हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Jacpur पे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Class 10th का Urdu का मॉडल क्वेश्चन पेपर को डिस्कस करने वाले हैं। अब जैसा कि आप लोगों का मॉडल क्वेश्चन पेपर आ चुका है, ठीक है, बस मैं इसी का इंतजार कर रहा था कि मैं देखना चाह रहा था कि किस तरह से आप लोगों का Urdu में वो क्वेश्चन Jac board पूछ रहा है, ठीक है, कहाँ से आप लोगों का ऑब्जेक्टिव पूछ रहा है, कहाँ से आप लोगों का सब्जेक्टिव पूछ रहा है। तो आज के इस वीडियो के बाद यदि आपने हमारे वीडियो पर क्लिक कर दिया तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, क्योंकि आपका जो Jac board है ना केवल केवल एक सेट ही अप दिया है, ठीक है, लेकिन हम जो अब आप लोगों को देंगे इसके साथ, इसके बाद लगातार आपको सेट 2, सेट 3, सेट 4, सेट 5, सेट 6 इस तरह से बहुत सारे सेट को अवेलेबल करवाएंगे। तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा और आप अपने WhatsApp group को ज्वाइन कर लीजिएगा, Urdu वाला लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे और आप दिए गए नंबर पर भी संपर्क करके अपने WhatsApp group को ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। देखिए वैसे मेरा Urdu जो है मेरा सब्जेक्ट नहीं है, लेकिन फिर भी मुझे जितना भी आता है हम अपने तरफ से पूरी कोशिश करेंगे कि आप लोगों के एग्जाम में हेल्प कर पाएँ, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ सभी लोग वीडियो को लाइक कीजिएगा और जितने भी आपके Urdu के फ्रेंड्स हैं, Urdu वाले दोस्त हैं, सबको वीडियो शेयर कीजिएगा, ठीक है ना। तो आज के इस वीडियो में लोग कंप्लीट देखने वाले हैं 30 का 30 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को। और देखिए आंसर तो इसका आप लोगों को उसमें दिया हुआ था, आप लोग उम्मीद करते हैं कि याद भी कर लिए होंगे। तो अब हम आप लोगों से पूछेंगे, आप लोग उसका आंसर जो है करना, ठीक है। इसके बाद इसका जो सब्जेक्टिव होगा उसको भी मैं करवाऊंगा, ठीक है। तो ये इसका पार्ट 1 होगा, इसके बाद इसका पार्ट 2 भी चैनल पर जल्दी जल्दी अपलोड कर दिया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहला सवाल यहाँ पर देखिए, आपको यहाँ पर क्वेश्चन दिख रहा होगा ना, क्वेश्चन में आपको क्या कह रहा है कि नम आँखें किस चीज़ की निशानी होती है। तो जो नम आँखें होती है, नम मतलब समझते हो, नम मतलब कि आंसुओं से आपका आंखें भर गया है, जैसे नम मतलब गीला आँख, बीमारी की, खुश खूबसूरती की, नरम दिल होने की या अच्छाई की। तो जो नम आंखें होती है ना वो नरम दिल होने की, नौ संडक है, नम नरम, नम नरम, ठीक है, मैच कर रहा है बिल्कुल। और देखिए ऑब्जेक्टिव मॉडल क्वेश्चन पेपर से आप लोगों को एग्जाम में क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेगा, तो इसलिए आप लोग मॉडल क्वेश्चन पेपर को अच्छे से कीजिएगा, ठीक है। अगला सवाल है कि आंसुओं के पीछे क्या नहीं होनी चाहिए। आंसुओं के पीछे क्या नहीं होनी चाहिए भाई? तो आंसुओं के पीछे नाउम्मीदी, मायूसी और ए और बी दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ए और बी दोनों, यानी नाउम्मीदी भी नहीं होना चाहिए और मायूसी भी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 3 पे आइए। क्वेश्चन नंबर 3 में आपसे कह रहा है कि नाउम्मीदी किस चीज़ की कमजोरी की अलामत है। ये जो नाउम्मीदी है वो किस चीज़ की कमजोरी की अलामत है, जिस्म की, ईमान की, दिल की या फिर दिमाग की, बताइए। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, ईमान की। किसकी? ईमान की। क्वेश्चन नंबर आते हैं 4 पे। क्वेश्चन नंबर 4 में आपसे कहा जा रहा है कि अल्लाह से हमेशा किस चीज़ की आस रखनी चाहिए, ठीक है। ऑप्शन है आपके पास दौलत की, भलाई की, अच्छे वक्त की और ए और सी दोनों, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, सॉरी बी और सी है ना, बी और सी दोनों, भलाई की और अच्छे वक्त की, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर आते हैं पाँच पे बाबू। क्वेश्चन नंबर पाँच में आपसे कहा जा रहा है कि अल्लाह अपने बंदे को किस चीज़ से नवाजता है? दौलत से, शोहरत से, जिस्म से, और या फिर बंदे अल्लाह से जिसकी तौफीक करते हैं, ठीक है। डी ऑप्शन में आपका, यानी जिसके लिए वो दुआ करते हैं, जिसके लिए उम्मीद करते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, याद रखना है सभी को। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आइए। क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपसे कहा जा रहा है कि जिस कलमा से किसी काम का करना या होना मालूम हो इसको क्या कहते हैं? इसमें कहेंगे फ़ेल कहेंगे, हर्फ कहेंगे या फिर तज़ाद कहेंगे। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको वीवीआई कैटेगरी में रखिएगा, ठीक है, भूलिएगा मत, जितना बार रटना पड़े रट लीजिएगा। जिस फ़ैल का फ़ाल यानी काम करने वाला मालूम हो इस फ़ैल को क्या कहते हैं, ठीक है। ऑप्शन से आपके पास फ़ाइल नाजिम, फ़ैल लाजिम, फ़ैल मजहूल या फ़ैल मारूफ, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, फ़ैल मारूफ। देखिए मालूम है, मारूफ, मालूम, मा, मा, मीम एंड मा, ठीक है, इसी से आपको पता चल गया कि क्या होगा आंसर। क्वेश्चन नंबर आते हैं आठ पे। क्वेश्चन नंबर आठ में कह रहा है कि मुहावरा बाग बाग होने का क्या मतलब है? ऐब लगाना, इशारा करना, भाग जाना, बहुत खुश होना। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बहुत खुश होना। मुहावरा आसमान से गिरा और खजूर पर लटका का क्या माने हैं? ठीक है, ऊंचाई पर चढ़ा चढ़ना, फिर एक मुसीबत से बचना, खजूर के पेड़ से, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होने वाला ऑप्शन नंबर बी, एक मुसीबत से बच जाना और तो फिर दूसरी मुसीबत में पड़ जाना। है देखिए यहाँ से यहाँ तक है, ठीक है, एक से बचे तो फिर दूसरी में पड़ गए। मंदरजा बाला इक़्तिबास की गौर से पढ़ें और दिए गए ग्यारह से पंद्रह नंबर तक के सवालों का सही जवाबात का इंतखाब करें, ठीक है, यानी कि आपको इसको पढ़ना है, उसके बाद जवाब देना है। क्वेश्चन नंबर दस में आपसे कह रहा है कि मंदरजा बाला इक़्तिबास आपके निसाब से सबक से लिया गया है, यानी कि किस सबक से लिया गया है आपको बताना है। यानी कि आपको स्टोरीज़ पूरा पढ़ना होगा भाई, अगर आप स्टोरीज़ नहीं पढ़ रहे हो ना तो आपको समझ में ही नहीं आएगा। बुक से स्टोरीज़ पढ़ना बहुत ज़रूरी है। ये भीख का है कि नया कानून का है कि भोला का है कि आजमाइश का है, तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी, यानी कि भोला से लिया गया है, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे है कि मामू के सर पर क्या चीज़ थी? मामू के सर पर क्या चीज़ थी? आ, मिठाई की टोकरी थी, कपड़े की गठरी थी, बत्ती थी, और उसके बाद है खिलौना था। क्या था भाई आपको बताना है, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शंस नंबर ए, मिठाई की टोकरी थी। क्या थी? मिठाई की टोकरी थी। ऑप्शंस क्वेश्चन नंबर आते हैं बारह पे भाई, कह रहा है कि माया ने अपने भाई को गोद से किसे छीन लिया, कै, कैसे छीन लिया, ठीक है। मिठाई की टोकरी को अपने भाई की गोद से किसको किसे छीन लिया था, है ना, खिलौने को, आ, भोले को या फिर लालटेन को, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, भोला को गोद से छीन लिया था।
क्वेश्चन नंबर आते हैं भाई, क्वेश्चन नंबर तेरह पे कह रहा है कि आ, दरवाज़ा खोला तो कौन अंदर दाखिल हुआ था? तो मामू जी दाखिल हो गए थे। कौन दाखिल हो गया था? मामू जी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे आइए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में कह रहा है कि आस पड़ोस ना, पास पड़ोस के लोगों ने क्या दिया? ठीक है, तोहफा, किताब, मुबारकबाद या फिर पानी। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, मुबारकबाद दिया था। क्या दिया था? मुबारकबाद दिया था ना। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे आइए, कहा जा रहा है कि मंगू कोचवान किस अफसाने का किरदार है? ये जो मंगू कोचवान है ये कौन सा अफसाने का किरदार है आपको बताना है। तो ये नया कानून का किरदार है मेरे भाई, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं सिक्सटीन पे, कह रहा है कि मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली कहाँ पैदा हुए थे? ये कहाँ पैदा हुए थे आपको बतानी है। तो सोनीपत में पैदा हुए, बाग बागीपत में पैदा हुए, पानीपत में पैदा हुए, लाहौर में पैदा हुए। तो कहाँ पैदा हुए तो आपको बताना है। तो पानीपत में, option number C. Question number seventeen पे आइए, कह रहा है कि ड्रामा किस जबान का लफ्ज़ है? मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है मेरे भाई, ये सब सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। ये जो ड्रामा है ना, ये जो है आपका नया कानून, सॉरी नया कानून बोल रहा है, यूनानी, ठीक है, क्या यूनानी जबान का लफ्ज़ है। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एटीन पे कह रहा है सर सैयद अहमद खां की पैदाइश कब हुई थी? तो ये जो सर सैयद अहमद खां है ना, इसकी पैदाइश कब हुई थी आपको बतानी है। तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, अठारह सौ सत्रह ईस्वी में। कब और कहाँ पैदा हुए थे, ठीक है। अब यहाँ पे कब हुए थे और कहाँ पैदा हुए थे ये भी आपको बतानी है। तो ये जो हो गया आपका ऑप्शंस नंबर ए, अठारह सौ बेरासी ईस्वी के फैज़ाबाद में, ठीक है, अठारह सौ बेरासी ईस्वी के फैज़ाबाद में, ठीक है भाई। अब यहाँ पे क्वेश्चन ना थोड़ा सा उटपुटांग लग रहा है, यहाँ पे कुछ क्वेश्चन छूटा हुआ है, ठीक है ना। आ, ये क्वेश्चन थोड़ा सा अटपटा है तो इसको आप रहने दो, ठीक है ना। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर, इसको थोड़ा सा देख लो क्या है क्वेश्चन नंबर इसमें, ठीक है, थर्टी में, और थर्टी नहीं है ट्वेंटी है। मंदरजा ज़ैल अशार को गौर से पढ़ें, छब्बीस से तीस नंबर तक के सवालों का सही जवाब दें। ये जो अशार है इसको ध्यान से पढ़ना है आपको, ठीक है। आ, उसके बाद जो है आपको यहाँ पे सवाल का जवाब देना है। कह रहा है मंदरजा बाला अशार किन गज़ल से लिया गया। अब देखिए गज़ल की पहचान भी होनी आपको ज़रूरी है, ठीक है, कि कौन से गज़ल से कौन सा सवाल आपसे पूछा गया है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आपका मिर्ज़ा मोहम्मद फ़ेक सौ सौदा, यानी कि यहाँ से लिया गया, इसके गज़ल से लिया गया है, ठीक है। ये जो ऊपर में आपको गज़ल दिया गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की अगर हम बात करें तो शायर महबूब को आ, को चे से इस तरह खामोशी से क्यों गुज़रता है जिस तरह पानी रेत से गुज़रता है, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, ताकि महबूब को रुसवाई ना हो, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर बाईस में आपसे कह रहा है गोचा का क्या माने होते हैं। तो गोचा के जो माने आपको बताने, ये होता है आपका गली, ठीक है, गली कूचा नहीं बोलता है सब, उसी प्रकार से। लेल व निहार के क्या माने होते हैं, लील या व निहार के क्या माने हैं, ठीक है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा रात और दिन, ठीक है। गज़ल के जिस शेर में शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है इस शेर को क्या कहते हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बीबीआई सवाल है, इसको ध्यान में रखना है आप सभी को। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ना वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, मक्ता कहते हैं। क्या कहते हैं? मक्ता कहते हैं। नेक्स्ट सवाल देखिए, कहा जा रहा है कि हयात और कज़ा के क्या माने हैं। तो हयात और कज़ा के क्या माने हैं, ऑप्शन से आपका ज़िंदगी और मौत, खुशी और गम, आराम और तकलीफ़, अच्छाई और बुराई, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ज़िंदगी और मौत से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स पे कहा जा रहा है अकबर इलाहाबादी की कौन सी नज़्म आपके निसाब में शामिल है, यानी कि उसने कौन सी नज़्म को लिखा था ये आपको बतानी है। तो इसका राइट आंसर होएगा जलवा दरबार दिल्ली, ठीक है, ये ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आता है ट्वेंटी सेवन पे कहा जा रहा है कि नज़्म हकीकत हुस्न के शायर कौन है, यानी कि उसको लिखने वाला कौन है शायरी को। हकीकत हुस्न क्या है, एक शायर, शायर शेर है, तो उसको किसने लिखा था ये आपको बतानी है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अल्लामा इकबाल, ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आता है ट्वेंटी एट पे कह रहा है गुल्ली डंडा को अफसाना निगार ने क्या कहा है, ये जो गुल्ली डंडा है उसको अफसाना निगार ने क्या कहा है, ठीक है। तो इसको कहा है आपका मौसमी खेल। क्या कहा है? मौसमी खेल, यानी कि किसी खास मौसम में खेला जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन पे आपसे कहा जा रहा है कि आपके निसाब में शामिल अफसाना फ़कीर के अफसाना निगार कौन है, यानी उसको लिखने वाला कौन है, फ़कीर अफसाना को, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, फ़क, फ़कीरों से, सॉरी यहाँ पे क्वेश्चन एक बार फिर से हम लोग पढ़ते हैं। क्वेश्चन में कहा गया आपके निसाब में शामिल अफसाना फ़कीर के अफसाना निगारों को किन से नफ़रत थी। हाँ, अब मैंने क्वेश्चन सही पढ़ा, ठीक है। तो ये हो जाएगा फ़कीरों से नफ़रत थी, option number B. Question number आते हैं थर्टी पे। क्वेश्चन नंबर थर्टी में आपसे कहा जा रहा है कि आपके निसाब में शामिल अफसाना आई सी एस का किरदार वहीद किसका बेटा था, उसमें जो वहीद था उस किसका बेटा था, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा देहाती मजदूर का, किस देहाती मेंदार है, है ना, देहाती मेंदार का, ठीक है, सॉरी मेंदार है, ठीक है, इसको पढ़ लीजिएगा। तो हमने थर्टी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देख लिया। इसके बाद जो भी सब्जेक्टिव होगा इसका अगर आप लोगों को आंसर चाहिए तो प्लीज़ कमेंट कर कर हमें बताइएगा, ठीक है, ताकि हम आपके लिए वीडियोस बना पाएँ। तो प्लीज़ आप लोग ज़रूर से ज़रूर कमेंट करके हमें बताइएगा। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे चला जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.